भूल गए सीएम योगी का खौफ, निकल गया यूपी पुलिस का डर, खुल्लम खुल्ला दबंगों ने कर दी सारी हदें पार। यूपी में दूसरा अतीक अहमद बनने की युवक कर रहे हैं कोशिश, खामोशी से देख रही यूपी पुलिस। पहले की दबंगों ने खुलेआम दबंगई, फिर बनाया वीडियो, क्षेत्र में दहशत फैलाने के लिए सोशल मीडिया पर किया पोस्ट। खान मुबारक के जिले से खान मुबारक की स्टाइल का वीडियो वायरल, दलित युवक के साथ बेहद शर्मनाक घटना। अम्बेडकर नगर में दलित युवक की सरेराह पिटाई, दबंगों ने पिटाई का वीडियो बनाकर इंस्टाग्राम पर किया वायरल। पीड़ित ने थाने में दी तहरीर, पुलिस बनी तमाशबीन। आपको गुंडागर्दी का वो वीडियो याद होगा जब खान मुबारक का दौर था। खान मुबारक ने कैसे एक व्यापारी को टॉर्चर करके वीडियो बनाया और क्षेत्र में दहशत फैलाने के लिए वीडियो को वायरल कराया। कुछ इसी अंदाज में जिले में एक ऐसा ही मामला देखने को मिला है। एक दलित लड़के के साथ बेरहमी से दबंगों ने पिटाई की, फिर उसका वीडियो बना लिया और वीडियो बनाकर क्षेत्र में दहशत फैलाने के लिए सोशल मीडिया पर पोस्ट कर दिया। इन दबंग लड़कों को ना तो सीएम योगी का खौफ है और ना ही पुलिस का कोई डर, क्योंकि ये दलित के पिटाई कर रहे हैं। मामला क्या कुछ है अब जरा इसको समझ लीजिए। यूपी के अंबेडकर नगर में कुछ दबंगों ने एक दलित युवक की सरेराह पिटाई कर दी। इन दबंगों को ना तो योगी के पुलिस का खौफ है और न ही योगी के बुलडोजर का डर। होता तो पिटाई का वीडियो बनाकर इंस्टाग्राम पर वायरल ना करते, और डरे भी क्यों? दलित को मारा है, कोई मजाल है कि कोई कुछ कर ले। अब ये सब ऊंची जाति के लोग हैं तो इतना तो हक बनता ही है कि ये दलितों की पिटाई तो कर ही सकते हैं। भाजपा वाले दलितों का पैर धो रहे हैं, लेकिन उनको कौन समझाए कि जनाब पैर धोने से दलितों का सम्मान नहीं बढ़ेगा, उनको न्याय और सम्मान देने से उनका मान सम्मान बढ़ेगा। लेकिन इन सब का असर दलितों पर कहां पड़ेगा, चाहे संविधान खत्म हो जाए या सरेराह पिट जाए। पीड़ित युवक ने अकबरपुर थाने में तहरीर दी, वीडियो भी है, लेकिन मजाल के पुलिस मुकदमा दर्ज कर ले, और करेगी भी कैसे? आरोपियों के नाम के आगे सरनेम तिवारी और पांडे जो है, अब तिवारी और दलित का बराबरी थोड़े ही न है जो पुलिस झट से मुकदमा दर्ज कर ले।
जानकारी सोशल मीडिया के मतलब इंस्टाग्राम पे एक लोग डालें, इसके बाद हमारे गांव के लड़के थे, वो लोग हमारे पास रील भेजें, आप ही लोग हो, मतलब वही तब कंफर्म हुआ सर। वही मतलब उन लोग का आईडी हम लोग पता करें कौन कौन ये था, मतलब वही हम लोग तब नाम पता करें। नाम मतलब वही लिखा था आकाश तिवारी, अभिषेक।
परवेज की सिस्टर की शादी थी तो बाइक निकलवाने के लिए हम लोग अकबरपुर के लिए जा रहे थे। तो जैसे ही फिर वापस से संद्वारिका स्कूल के सामने पहुँचे उधर में, तो दो लड़के थे, एक रॉयल एनफील्ड गाड़ी थी, एक राइडर थी। राइडर उन लोगों ने बीच रोड पे लगा रखी थी और फिर रॉयल एनफील्ड वाला लड़का एक लड़की को लेके उधर में खड़ा था। तो मेरे साथ में परवेज ने केवल इतना ही बोला कि क्या रोड ही मिला था क्या भैया आप लोग को, बस इतना कह के हम लोग निकल गए। तो उसी के जस्ट पाँच सात मिनट बाद वो लोग आए, सामने बाइक लगा के बोल रहे हैं कि ज़्यादा दबंगई आ रही है तुम लोग को, ऐसा सब कहने के कहते हुए जाति शब्द, जाति सूचक शब्द का उपयोग करते हुए माँ बहन की गाली देने लगे। मैं एससी जात से धोबी हूँ। ये सब मतलब गाली गलौज करते हुए मारने पीटने लगे। इसके बाद जान से मारने की धमकी देने लगे। बाकी परवेश के जेब में ज़बरदस्ती हाथ डालते हुए पैसा निकालने लगे। बोले कि गाड़ी भी लड़ा दिए हो, ऐसा सब कहते हुए। जी नहीं, कभी हम लोगों ने उन लोगों को देखा ही नहीं था। वो तो सोशल मीडिया पे जब हम लोगों की पोस्ट वायरल की वीडियो को, फिर हमारे गांव घर में आया, मम्मी पापा ने देखा, तब सोशल मीडिया के माध्यम से उन लोगों का नाम पता चला, नाम के माध्यम से गांव पता चला, बस इतना ही। और जात से वो लोग पंडित हैं।
ये थाना इब्राहिमपुर जनपद अम्बेडकरनगर के रहने वाले सीवी उर्फ सनाफ राजेंद्र, ये किसी काम से आ रहे थे मार्केट करने अकबरपुर। इनके घर पर इनका कथन था कि शादी पड़ी थी। रास्ते में आए, कुछ लोग रास्ते में खड़े थे, उसी बात में इन्होंने कुछ कह दिया, क्या कमेंट किया ये तो नहीं जानकारी है। इन्होंने कुछ कहा, उसी के बाद आगे चल के उस पक्ष के भी लोगों ने इनके साथ बदतमीजी और मारपीट की थी, जिसमें सूचना वीडियो वायरल हुई, जानकारी हुई है। अभियोग पंजीकृत कर आवश्यक विधिक कार्रवाई की जा रही है।